A, B, C, D, E, F A को इंग्लिश में A लिखते है A को इंग्लिश में डबल A लिखते है E को इंग्लिश में I लिखते है बड़ी, बड़ी को इंग्लिश में डबल E लिखते है U, U को इंग्लिश में U लिखते है बड़ाओ, बड़ाओ को इंग्लिश में डबल ओ लिखते है रू, रू को इंग्लिश में आर आई लिखते है ए, ए को इंग्लिश में ही लिखते है अई, अई को इंग्लिश में ये आई लिखते है ओ, ओ को इंग्लिश में ओ लिखते है अउ, अउ को इंगलिस में ये यू लिखते है अम, अम को इंगलिस में ए यन लिखते है आ, आहा को इंगलिस में ए यच लिखते है क, क को इंगलिस में के लिखते है ख, ख को इंगलिस में के यच लिखते है ग, ग को इंगलिस में जी लिखते है ग, ग को इंग्लिश में जी यच लिखते हैं इय, इय को इंग्लिश में यण जी लिखते हैं च, जो को इंग्लिश में सी यच लिखते हैं च, चो को इंग्लिश में सी डबल यच लिखते हैं ज, जो को इंग्लिश में जे लिखते हैं ज, ज, को इंग्लिश में ज, अबलिक छेड लिखते हैं इय, इय को इंग्लिश में वाईयन लिखते हैं ठ, ड, को इंग्लिश में टी लिखते हैं ठ, ठ, को इंग्लिश में टी अच लिखते हैं ड, ड, को इंग्लिश में डी लिखते हैं ध को इंग्लिश में दी अच लिखते हैं, अना को इंग्लिश में एन लिखते हैं, ध को इंग्लिश में टी लिखते हैं, ध को इंग्लिश में टी अच लिखते हैं, ध को इंग्लिश में टी अच लिखते हैं, ध को इंग्लिश में दी अच लिखते हैं, ध को इंग्लिश में द इंग्रिश में एन लिखते हैं, प को इंग्रिश में पी लिखते हैं, फ को इंग्रिश में पी अबलिक एफ लिखते हैं, ब को इंग्रिश में बी लिखते हैं, भ को इंग्रिश में बी एच लिखते हैं, म को इंग्रिश में एम लिखते हैं, य को इंग्रिश में वाई लिख रो को इंग्लिश में आर लिखते हैं लो को इंग्लिश में एल लिखते हैं वो को इंग्लिश में डबलू अबलिक वी लिखते हैं शो को इंग्लिश में यस लिखते हैं सो को इंग्लिश में यस लिखते हैं सो को इंग्लिश में यस लिखते हैं ह ह को इंग्लिश में एच लिखते है श को इंग्लिश में के यस यच अबलिक एक्स लिखते है त्र को इंग्लिश में टी आर लिखते है द्न को इंग्लिश में जी वाई लिखते है